कलर्स टीवी के पॉपुलर सीरियल fanaa में हमने अब तक देखा कि यहाँ पर agastya के पास pakhi पहुँच जाती है और pakhi कहती है कि तुमने डिवोर्स के पेपर्स पर साइन कर दिए हैं तो मैं भी साइन कर देती हूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। आगे हम देखते हैं कि pakhi जैसे ही साइन करने जाती है वैसे ही फिर से पूछती है agastya से कि तुमने ये डिसीज़न सोच समझ कर लिया है ना, और agastya के आंखों में आंसू आते हैं। इसी के साथ आगे हम देखते हैं कि यहाँ पर pakhi वो डिवोर्स के पेपर्स फाड़ देती है और अपने प्यार का इजहार करती है। इसके साथ ही आगे हम देखते हैं कि agastya और pakhi के बीच में हमें रोमांटिक मोमेंट देखने को मिलता है, जहां दोनों ही एक दूसरे से प्यार का इजहार करते हैं। आगे हम देखते हैं कि दोनों ही परिवार वाले मिलते हैं और बहुत खुश होते हैं pakhi और agastya को एक होते हुए देख। वेल, इसी के साथ हम यहाँ पर देखते हैं कि pakhi जो है agastya की टांग खींचती है और अपने घर वालों के साथ चली जाती है और agastya है जो pakhi को बहुत मिस करता है। और इसी के साथ हम देखते हैं कि agastya है जो आधी रात में pakhi के घर पर पहुंच जाता है, जिसके बाद हमें pakhi और agastya के बीच में रोमांटिक मोमेंट देखने को मिलता है। वहीं इसी के साथ हम देखते हैं कि अगले दिन pakhi agastya को लेकर आता है अपने घर और दादी कहती है कि आज तुम्हारा गृह प्रवेश सही मायने में होगा pakhi. और हम देखते हैं कि pakhi और agastya का गृह प्रवेश करवाती है दादी। और वहीं pakhi माता रानी के आगे मन्नत मांगती है कि हम दोनों के बीच में कोई तीसरा ना आए और हमारे घर की खुशियों को किसी की नज़र ना लगे। इसी दौरान हमें कोई फ्लाइट से आते हुए दिखता है और झलक दिखती है नए शख्स की। अब ये नया शख्स कौन है ये तो आने वाले एपिसोड में ही पता चलेगा। अब ऐसे में देखना ये भी होगा कि इस नए शख्स के आने से क्या तूफान मचेगा agastya और pakhi की ज़िंदगी में। जानने के लिए देखना ना भूले fanaa। टेलीविज़न के लेटेस्ट अपडेट्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।